हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, प्रणाम। आप सभी का mechanical at ease YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Hindustan Aeronautics Limited के बारे में। यहाँ पर कुछ वैकेंसीज आउट हुई हैं, उन्हीं के बारे में हम बातचीत करेंगे और देखेंगे कि क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इन्होंने रखा है और कौन-कौन सी ब्रांच के छात्र यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। Hindustan Aeronautics Limited Accessories Division Lucknow, advertisement number आप यहाँ ये चेक कर सकते हैं। Hindustan Aeronautics Limited is a premier aeronautical complex in Asia, propelling the Make in India dream of the country by undertaking design, production, repair, overhaul and upgrade of aircraft, helicopters, aero engines, accessories, avionics and system. HAL has 20 production divisions, 10 research and development centers and 1 facilities management division spread across 7 states and 9 geographical location in India. कितनी अच्छी बात है। अब हम देख लेते हैं जो वैकेंसी यहाँ पर निकाली गई है, नाम है उसका Assistant Engineer. कौन-कौन से Discipline के छात्र यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं? तो mechanical engineering, electrical engineering, electronics engineering, production engineering. Number of post and reservation, तो 1 यहाँ पर पोस्ट अवेलेबल है और ये रिजर्व्ड की गई है PwBD Candidates के लिए। PwBD आगे इन्होंने हाइफन लगा के लिखा है HH। HH का मतलब ये होता है कि person with benchmark disability hearing handicapped, यानी कि जिसे सुनाई कम देता हो या बहुत मुश्किल से सुनाई देता हो, उसके लिए ये 1 वैकेंसी है और ये उसके लिए रिजर्व्ड की गई है। अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया क्या चाहिए। तो बैचलर डिग्री होनी चाहिए इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी, जो आपके Discipline के नाम यहाँ दिए गए हैं, ठीक है जी।
तो नीचे आप यहाँ देख सकते हैं Mechanical से संबंधित जो भी ब्रांचेज हैं, जैसे कि mechanical, mechanical and industrial engineering, mechanical and production engineering. ठीक इसी प्रकार Electrical से संबंधित ब्रांचेज के नाम हैं, Electronics से संबंधित ब्रांचेज के नाम हैं। ठीक इसी प्रकार Production से संबंधित ब्रांचेज के नाम हैं। इनमें से अगर किसी ने भी यहाँ पर अपनी डिग्री की हुई है तो वो ये अप्लाई कर सकते हैं। Assistant engineer Discipline के नाम है, फिजिकल रिक्वायरमेंट क्या चाहिए वो इन्होंने बताई है। Category of disability suitable for job, तो HoH आपको बताया था हियरिंग हैंडीकैप्ड, या फिर इसे हम कहेंगे हार्ड ऑफ हियरिंग, ठीक है, तो उनके लिए ये सूटेबल जॉब है। बाकी इसका भी क्राइटेरिया होता है, इसे डिटेल से आप पढ़ लीजिएगा। Pay Scale की बात करें तो 30,000 से लेकर 1,20,000 per month आपका ये Pay Scale इन्होंने बताया है। जॉब स्पेसिफिकेशन आप यहाँ देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन इन्होंने दिया है। Relaxation in upper age limit वो भी आप यहाँ चेक कर सकते हैं। और ये जनरल कंडीशंस हैं। Only Indian nationals are eligible to apply, पूरे भारत के छात्र यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। जो भी एलिजिबल हैं यहाँ पर अप्लाई करने के वो अप्लाई कर सकते हैं। कैसे अप्लाई करना है सब चीज़ें इन्होंने यहाँ बड़े ही विस्तार पूर्वक बताई हैं। ये है एप्लीकेशन फॉर्म, कैसे अप्लाई करना है, ठीक है, सब कुछ बताया इन्होंने। और यहाँ पर आप देख सकते हैं फॉर्मेट ऑफ शेड्यूल कास्ट और ट्राइब सर्टिफिकेट अपेंडिक्स बी, तो ये आप चेक कर लीजिएगा। ये है format of other backward classes यानी ओबीसी सर्टिफिकेट अपेंडिक्स सी, और ये है disability certificate form number 5, ठीक है। इस तरीके से जो भी आपको ज़रूरी चीज़ है वो देख लेनी है। डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट फॉर्म 6, इस तरीके से आप ये पढ़ लीजिएगा। अगर कोई बात समझ में नहीं आती है तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, आपकी उस क्वेरीज़ का समाधान करने के लिए हम तैयार हैं। आशा करते हैं आपको सब बातें क्लियर हो गई होंगी। हम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।